हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? इस कोरोना काल में सब लोग अपने घर में सुरक्षित रहें और ईश्वर आप लोगों को हर बुरी बीमारी से बचाए रखे। इस घड़ी में सब लोग सुरक्षित रहें और सब लोग हेल्दी रहें, मेरी ईश्वर से आप सबके लिए ये प्रार्थना है। बहुत मुश्किल घड़ी है, लेकिन हम लोगों ने बहुत हिम्मत के साथ और पूरी जित जो डॉक्टर्स कह रहे हैं या आप लोगों ने जैसे घर में सेफ रहना है वैसे सबने इस घड़ी को हंसते मुस्कुराते गुजार देना है। <clears throat> कोई भी समय एक सा नहीं रहता। आज ये समय आया है जो मुश्किल का है, तो कल एक अच्छा समय आएगा। फ्रेंड्स, इस ईयर का जो टोटल है वो फाइव पे आया है, 2021 फाइव पे आया है। फाइव जो है नंबर वो बुध ग्रह का नंबर है और बुध एक ऐसा ग्रह है जिसको jyotish में नपुंसक ग्रह कहते हैं, यानी कि ये इसका अपना अस्तित्व कम होता है, ये अपने साथ वाले ग्रहों का असर अपने ऊपर आने देता है और उसके जैसे रिजल्ट्स देना शुरू कर देता है। अगर किसी का बुध खराब है तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। बुद्धि का कारक है, दिमाग ही घुमा घुमा देता है, गलत विचारों में भटका देता है, सोचने समझने की शक्ति खत्म कर देता है। तो इंसान जो है अपना फैसला अच्छा बुरा कुछ भी नहीं सोच पाता। बुध एक ऐसा ग्रह है जो अगर खराब हो तो ये रातों की नींद उड़ा देता है। अक्सर लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं जिनका बुध खराब हो। तो कैसे इसे कंट्रोल करें, और आज मैं आप लोगों को ये सब क्यों बता रही हूँ, क्योंकि मैं आज जो बताने जा रही हूँ वो है MISSING NUMBER फाइव। यानी कि अगर फाइव आपके date of birth में मिसिंग है तो उसके क्या इफेक्ट्स आते हैं और उसकी क्या रेमेडीज है। मैं Reena Khanna, numerologist and vastu consultant. Friends, Budh के बारे में मैंने अभी अभी आपको बताया, ये बुद्धि का कारक है। अगर आपकी लोशो ग्रिड चार्ट में या आपकी date of birth में सिंपल ढंग से कहूँ फाइव नंबर नहीं है, फाइव नंबर नहीं है, ये आप कैसे चेक करेंगे? आप अपनी date of birth एक कागज़ पे लिख लीजिए, उसके बाद लिखने के बाद उसमें देखिए क्या उसमें फाइव नंबर है, नहीं है तो फिर चेक करिए कि कहीं उसमें आपकी date of birth जो है वो फोर्टीन्थ या ट्वेंटी थ्री इससे तो नहीं शुरू होती, तो उसका टोटल भी फाइव आ जाता है। अगर नहीं होती तो आप फाइव मिसिंग हैं। अब आप मान लीजिए कि पूरी date of birth का टोटल कीजिए आप लोग, कहीं वो फाइव तो नहीं आता, तो भी आपका मानेंगे कि हम फाइव नंबर मिसिंग है।
उसके बाद एक कुआँ नंबर निकालते हैं, वो भी देखना है, या पिनेकल निकालते हैं, वो भी देखना है, फाइव पे नहीं आता। अगर कुछ भी फाइव पे नहीं आता तो हम मानते हैं कि आप जो है वो फाइव MISSING NUMBER के हैं। फाइव मिसिंग है, क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, फाइव नंबर क्यों इंपॉर्टेंट होता है, ये मैं आज आपको बताऊंगी। Five number Lo Shu grid chart जब हम बनाते हैं तो बिल्कुल बीच का नंबर होता है। ऐसे लोग जो होते हैं वो सबसे अपना संबंध बहुत अच्छे से बना लेते हैं, इनका कोई एंटी नहीं होता जिनके पास फाइव होता है। अब अगर फाइव नंबर आपके पास नहीं है तो आपको बैलेंस बनाने में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी जरूर आएगी। आप लोग मोटिवेट नहीं हो पाएंगे, यानी कि आपको मोटिवेशन देना पड़ेगा, आपको बाहर से सपोर्ट चाहिए होगा। जबकि फाइव नंबर अगर आपके पास है तो आप खुद इतने मोटिवेट होंगे और अपने काम अच्छे से कर सकेंगे, अपने फैसले खुद ले सकेंगे। आपको मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं होगी, आप तो दुनिया को मोटिवेशन देंगे। तो ये फ़र्क होता है फाइव मिसिंग का। बैलेंस बनाने में मुश्किल आती है। कम्युनिकेशन सबसे बड़ी चीज़ है, कम्युनिकेशन। आप अपनी बात, दिल की बात किसी को कह नहीं पाएंगे अगर आप में फाइव मिसिंग है तो। ये बहुत बड़ी बात है कि आप सोच रहे हैं लेकिन अपनी बात जो है किसी को कह नहीं सकते हैं। तो ये फाइव होना कितना ज़रूरी है। इसके बाद आप लोग जो है कई बार देखेंगे अगर आपको फाइव मिसिंग है, रात को आपको बहुत देर से नींद आती है, कई बार तो नींद आने का नाम ही नहीं लेती है, क्योंकि विचार इतने इकट्ठे हो जाते हैं माइंड में कि आप उसमें उलझते चले जाते हैं, एक के बाद एक के बाद एक के बाद। ऐसे विचार का बवंडर कहते हैं ना, जिससे दिमाग में घूमता है, तो बस ऐसी स्थिति आती है कि आपकी रातों की नींद खराब हो जाती है। लाइफ में थोड़ा सा संघर्ष बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि ये बैलेंस का नंबर है, अर्थ एलिमेंट है, आपको जमीन से जोड़ कर रखता है ये। और जहां बैलेंस का नंबर ही मिसिंग हो गया तो लाइफ में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती हैं। फाइव नंबर वालों को मैं थोड़ा रोमांटिक मानती हूँ, और जो मिसिंग फाइव हैं वो कितने भी रोमांटिक हो लेकिन वो अपनी फीलिंग्स को अपने पार्टनर तक एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे। उनमें ये प्रॉब्लम आएगी कि वो चाहते हुए भी अपनी फीलिंग्स को नहीं बता पाएंगे। उनके पार्टनर को उनसे हमेशा शिकायत रहेगी कि शायद पता नहीं ये मुझे चाहते भी हैं कि नहीं। तो कितनी बड़ी प्रॉब्लम्स हैं कि अगर आपके पास फाइव मिसिंग है तो आप में ये सब चीज़ें आ जाती हैं। अब अगर हम लोगों में फाइव मिसिंग है और वो बैलेंस का नंबर है, कम्युनिकेशन का नंबर है, तो उसका होना लोशो ग्रिड में इतना ज़रूरी है क्योंकि उससे बहुत सारे हम लोगों के फाइव मिसिंग होने के कारण हमारे कई योग नहीं बनते हैं। राज योग नहीं बनता या हमारा सक्सेस का योग नहीं बनता, फाइव एट टू का कॉम्बिनेशन नहीं बनता, तो ये सब चीज़ें नहीं बनती एक फाइव मिसिंग होने के कारण। तो फाइव होना हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर फाइव होना इतना ही ज़रूरी है और नहीं है तो उसके लिए हम रेमेडीज़ क्या करें, ये देखने की बात है। आज मैं आपको इतनी सिंपल रेमेडीज़ बताऊंगी जिसके थ्रू फाइव की एंट्री आप अपने लोशो ग्रिड चार्ट में या अपनी date of birth में ला सकते हैं, अपने जीवन में ला सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं ये कहती हूँ कि आप अपना नेम नंबर ही फाइव पे ले आइए। बहुत अच्छी बात है, फाइव मिसिंग है, नेम नंबर फाइव पे ले आइए। कई बार नहीं ला सकते, कोई और नंबर ऐसे मिसिंग होते हैं जो फाइव से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, या हमारी date of birth का कॉम्बिनेशन ऐसा होता है जिसमें हमें शायद फाइव से ज़्यादा अगर हम वन या सिक्स पे लाएं तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स निकलेंगे, तो फिर हम क्या करें? उसके लिए हमें सबसे पहले गणेश जी की पूजा करनी है। गणेश जी की पूजा करनी क्यों ज़रूरी है? क्योंकि वो बुध के देवता हैं, बुद्धि के कारक हैं और सारे विघ्न दूर करते हैं। तो जिनके भी फाइव मिसिंग हो, जिनके चार्ट में फाइव नहीं है, वो गणेश जी की पूजा जरूर करें। इसके अलावा आप लोगों ने दुर्गा माँ की पूजा करनी है। दुर्गा माँ की पूजा करने से भी फाइव नंबर जो है वो एक्टिवेट हो जाता है। आप गाय को रोटी खिलाइए, ये सबसे बड़ा उपाय है। ये उपाय करने से अगर किसी के करियर में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप पाएंगे कि गाय को रोटी खिलाना और वेंसडे को गाय को चारा खिलाना या हरी सब्जियां खिलाना, ये सब करने से भी आपके करियर में आने वाली प्रॉब्लम्स दूर हो जाती हैं। फाइव नंबर आपका, क्योंकि मार्केटिंग का नंबर है, बैलेंस का नंबर है, ये नंबर ऐसा है जो हमें कम्युनिकेशन के थ्रू कहाँ से कहाँ मीडिया में ले जा, आप सक्सेस पा सकते हैं। आप जो है एमबीए कर रहे हैं, आपको मार्केटिंग में जाना है, आपने किसी कंपनी में जॉब करनी है, आपके बॉसेस से कैसे संबंध होंगे, आपका कम्युनिकेशन ही अच्छा नहीं होगा, अपनी बात ही नहीं कह पाएंगे तो कैसे होगा। कम्युनिकेशन के नंबर और भी होते हैं, लेकिन अपने दिल की बात को सही ढंग से पेश करना ये फाइव नंबर का काम होता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गाय की सेवा कीजिए। उसके बाद आप लोग जो है वो हरे रंग की चीज़ें दान कर सकते हैं, जैसे हरे मूंग साबत की दाल होती है वो वेंसडे को दान कर दीजिए। किसी को ग्रीन का, पंडित जी हैं उनको ग्रीन कलर का कुर्ता दान कर दीजिए। ये सब भी आप कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो ब्रेसलेट पहन सकते हैं जेड का, ग्रीन कलर के आते हैं, बीड्स आते हैं उसमें, वो आप धारण कर सकते हैं। और सबसे अच्छा, अगर बुध या फाइव नंबर आप में मिसिंग है तो मैं कहूँगी कि फाइव नंबर इतना ज़रूरी है और वो मिसिंग है तो आपको बुध का यंत्र ज़रूर पहन लेना चाहिए। इसको पहनने से आप लोग देखेंगे फाइव नंबर की कमी आपकी लाइफ में दूर हो जाएगी और आपकी लाइफ में कितनी बड़ी उपलब्धियां मिलेंगी आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बहुत इंपॉर्टेंट नंबर के बारे में बताया। ये साल भी फाइव पे आया है और फाइव पे आने के कारण आज जो हमारे देश में इतनी बड़ी विपत्ति आई है कोरोना की, और उसमें ये लहर जो आई है सेकेंड वेव जिसे कह रहे हैं, वो इतनी घातक आई है, ये बुध के कारण है। फाइव नंबर यानी कि बुध ग्रह जो है वो जब भी आएगा, अगर वो अच्छा है तो बहुत कुछ देकर जाता है, लेकिन अगर वो बिगड़ता है तो वो तबाही मचा देता है। तो प्रार्थना कीजिए ईश्वर से सब सुखी रहें, सब स्वस्थ रहें। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मेरी ऑनलाइन क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं। अगर आपको Numerology या Vastu का कोर्स करना है तो आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर पर। डिटेल्स आपको मैं बताऊंगी। तब तक के लिए अगला वीडियो मैं सिक्स नंबर पर निकालूंगी। सिक्स नंबर वाले वेट कीजिए कि अगर आपके चार्ट में सिक्स नंबर नहीं है, सिक्स नंबर मतलब शुक्र का नंबर, और शुक्र कितना इंपॉर्टेंट होता है ये किसी से छुपा नहीं है, क्योंकि शुक्र हमें बहुत कुछ देता है। क्या क्या देता है, इसकी क्या रेमेडीज होती हैं और शुक्र हमारी लाइफ में क्यों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये सब जानने के लिए इंतज़ार कीजिए मेरा अगले वीडियो का। तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए, नमस्कार।
थैंक यू फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें।